आज हम लोग नया चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम है निकुलियस और हम लोग के एकॉरिंट वे चैप्टर नमबर 5 होगा और N.C.E.R.T. बुक के एकॉरिंट वे चैप्टर नमबर 13 होगा इस चैप्टर में हम लोग को निकुलियस के बारे में स्टडी करना है तो पीछले बारे चैप्टर में हम लोग ने Rutherford Atomic Model इसमें हम लोग ने देखा था कि निकुलियस क्या होता है किसी भी atom का वा सेंटर जहां total positive charge और almost total mass concentrated रहता है उस center point को कहा जाता है निकुलियस किसी भी atom का center वा सेंटर पॉइंट जहां पर atom का total positive charge और लगमक total mass concentrated रहता है उस point को उस center point को कहते है निकुलियस अब ऐसा क्यों बोलते हैं तो ऐसा किसली बोल जाता है क्योंकि center में यानि कि अगर यह atom मांदें और यह सेंटर point मानें तो यहां बादेरी center में proton होता है और neutron होता है और बाहर में electron होता है के बारे में लोग जाते हैं कि electron negatively charged party होता है और proton positively charged party होता है और neutral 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 होता है इस पर कोई charge नहीं होता है तो जितना भी यानि कि proton प्रोटोन सेंटर पर होता है यानि total positive charge concentrated रहता है center पर और हम यह भी खा जाता है कि लगब टोटल मास यहां पर concentrated रहता है लगब इस लिए करते हैं क्योंकि अगर atom के मास के बादे में बात करते हैं तो मास करेगा proton के मास पर यहां पर होता है यानि जादर तर मास यहां पर होता है लेकिए एलिक्तोन के बाहर होने कि नहीं हो जाती है इसलिए हम लोग कहते हैं कि वह सेंटर पॉंट जहां और तोटल पोजिटीव चाह्ज और लगभण टोटल मास को अनसेटेटेड़ रहता है उस सेंटर को ऊसेंटर पॉंट को कहते है निकुलियस यानि कि निकुलियस प्रोडोन औ निल्ट्रॉन का बना होता है अब प्रोटोन के बारे में यह कहते हैं कि किसी भी निकुलियस में पोजेटिब्ली चार्ज पार्ट कि को कहते हैं प्रोटोन किसी भी निकुलियस में निकुलियस में पोजेटिब्ली चार्ज पार्ट कि को कहा जाता है प्रोटोन अब प्रोटो पर चार्ज होता है QP यानि चार्ज आफ प्रोटोन चार्ज क्या होता है यह होता है 1.6 x 10 to the power minus 90 कुलम चार्ज होता है एक प्रोटोन पर और प्रोटोन का मास क्या होता है तो मास आफ प्रोटोन यह होता है 1.6726 x 10 to the power minus 27 कीजी प्रोटोन का यह मास होता है और प्रोटोन का यह चार्ज है 1.6 x 10 to the power minus 90 कुलम और यह प्रोटोन का मास है अब किसी भी निकोलियस में परजेंट टोटल नमबर आफ प्रोटोन को किसी भी निकोलियस में परजेंट टोटल नमबर आफ प्रोटोन को उस निकोलियस का आटोमिक नमबर कहते हैं अटामिक नमबर एकुल तूो हजाएगा अटामिक नमबर एकुल तो हो जाएगा ataटामिक नमबर इकुल तू होजाएगा तियुकिसिभी निकोलियस में परजेंट protons के number को कहते है उस Nicholas का atomic number और atomic number को indicate कियाता है Z से Z equal to हो जाएगा यह यार ज़िनेवादी चीज 매 вр Bush है कि Z equal to हो जाएगा ती चाहिनी atomic number equals to number of protons इसके बाद आते हैं neutron पर जो neutron किसी भी Nicholas में पर्जें तो और नेयुट्रल पर्ट गो नूट्रान किया है यारी कि डूट्रोग इक ऐसा ऑप कि होता है कि जिसपर कोई चार्ड नहीं होता है अब नूट्रान का मास किना होता है तो उसस्य की मास उफ् नूट्रौन तो नूट्रोन का माश होता है 1.6749 इंटु 10 to the power minus 27 kg यानि कि देख सकते हैं कि नूट्रोन का माश प्रोटोन के माश से धोरा ज्यादा होता है यह है 1.6749 और यह 1.6726 है तो नूट्रोन का मास प्रोटोन के मास से धोरा ज्यादा होता है इसके बाद किसी भी निकुलियस में परजेट प्रोटोन के नंबर और नूटोन के नंबर को कहते हैं उस निकुलियस का मास नंबर किसी वी नीकुलियस में बर्जेंट, प्रोटोन और नीज्रॉंस के नंबर को कहते हैं उस नीकुलियस का मास नंबर यानी की मास नंबर अगर हम लिखते हैं तो लिख सकते हैं कि मास नंबर mass number mask number equal to हो जाएगा number of protons plus plus number of neutrons number of neutrons यानि किसी भी Nicholas में present proton और neutrons के number को कहा जाता है मास नमबर और मास नमबर को किसे इंडिकेट करते हैं तो मास नमबर को इंडिकेट किया रहता है एसे मास नमबर को इंडिकेट करते हैं एसे तो एकोल टू हो जाएगा प्रोटॉंस के नमबर को पी से और नूटॉंस के नमबर को एन से तो एकोल टू हो जाएगा पी प्लस एंड यह वात नियाद रीका है कि mass number को indicate क्या रहता है ऐसे और mass number क्या होता है ? किसी भी रहरम ईजडिये popping total number of protons और deutrons को कहता है बिध है आज निकोलियस का mass number तो, 0 TO – P narrative अब लिक ये से पाते आप फो लिकें पैले लिकें लिक … नुकोलियस डिस्क्रैब तो, एंसर वे लिकें एंसर वे लिकें the center of the center of an atom at the center of an atom the center of an atom where the total positive charge where the total positive charge and almost and almost all the mass and almost all the mass remain concentrated remain concentrated is called nicolias is called nicolias which talk about it it consists of it consists of proton and neutron it consists of proton and neutron उसके बाल लिखे और नीचे वाने लाइन में लिखे नीचे वाने लाइन में लिखे proton लिखे प्रोटोन लिखे आज लिखे और फर्स्ट नमबर बना के लिखे इसने जयोड़कर लिखे पर्णो में लिखे przykładर के लिखे नीचे जाज थी लिखे तो हैं प्रोटोन में लिखे पौज़कर के लिखे आधिऊ गए लिखे गावियर्मिर्ग्णे लिखे के लिखे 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 द необход包括 में세park is called proton दूसे पॉइंट मे लिखे The charge on a proton is The charge on a proton is The charge on a proton is 1.6 into 10 to the power minus 90 coulomb 1.6 into 10 to the power minus 90 coulomb या मे लिखा हुआ है उसक जिब आ The mass of a proton is 1.6726 into 10 to the power minus 27 kg into 10 to the power minus 27 kg. The number of protons present inside the nucleus is called atomic number. The number is called atomic number of the nucleus. Atomic number of the nucleus. Atomic number equal to number of protons. Atomic number equal to number of protons. The neutral particle present inside the nucleus is called neutron. The second point is there is no charge on the neutron. There is no charge on the neutron. There is no charge on the neutron. The mass of a neutron is 1.6749 into 10 to the power minus 27 kg. The number of protons and neutrons present inside the nucleus. The number of protons and neutrons present inside the nucleus. is called mass number of the nucleus. Mass number of the nucleus. mass number of the nucleus. And it is denoted by and it is denoted by and it is denoted by capital A. mass number of the nucleus. mass number equal to number of protons plus number of neutrons. ? mass number equal to number of protons. mass number of protons is true. mass number equal to number of neutrons. तो a equal to b plus n हो जाएगा, a equal to b plus n, इस तरीके से यह हमारा complete हो गया construction of nucleus, अब आगे हम लोग पढ़ेंगे study 3 में, यहाँ पर study करना है, relation between, यहाँ पर study करना है, relation, relation between atomic, relation between atomic number and mass number, atomic number और mass number में relation लेखना है, तो हम लोग लिखेंगे, we know that, we know that, हम लोग क्या जानते हैं, एक नट, इसके आगे हम लोग देखेंगे, हम लोग को देखना है, relation between atomic number और mass number, हम लोग लोग क्या जानते हैं, कि अभी हम लोग लोग नहीं यह देखा कि A equal to होता है, P plus N, यादि mass number equal to होता है, number of proton plus number of neutron, को first लेखेंगे, लिखेंगे, also, also हम लोग नहीं क्या देखा, कि Z equal to होता है, P होता है, इसको equation second बाहिए, तो from equation first and equation second, first first second symbol क्या लिख सकते हैं, तो first and second symbol लिख सकते हैं, first and second से लिख सकते हैं, P के लिख सकते हैं, Z, तो A equal to हो जाएगा Z plus N, P के लिख सकते हैं, तो यह हो जाएगा A equal to Z plus N हो जाएगा, यह एक relation हो जाएगा, यादि mass number equal to atomic number plus number of neutron, mass number equal to atomic number plus number of neutron, अगर number of neutron निकाला है, और number of neutron, number of neutron के लिख सकते हैं, number of neutron के लिख सकते हैं, तो A minus Z equal to हो जाएगा N, तो यहां सब लिख सकते हैं इसको के लिख सकते हैं, तो A की N equal to हो जाएगा, A minus Z, यह objective motion भी पूशा है, तो A equal to हो जाएगा, A minus Z, number of neutron equal to mass number minus atomic number, अगर, तो यह लिख सकते हैं, तो A equal to हो जाएगा, A equal to हो है, mass number, और Z equal to है, atomic number. और N equal to है, number of neutron, नम्बर को यहां से COPY करना है कि यहां से COPY करना है यहां से, Facebook करना है यहां से COPY करले। जंदर से Top कि इसके बाद आगे हम लोगो स्टेडी परना है कि पर्ली पर्जेंटेशन पर्ली पर्जेंटेशन और निकोलियस को कैसे रिपर्जेंट करेंगे तो निक्स को रिपर्जेंट करने का दो तरीका है कि अपर पर अपर भी यह पर होगा यहां फिर्ग पर आख की देख ऑब ओ अपरost…… और जहां यह क्या है यह आपको मास नमबर और ज़री क्या है यह है अटोमिक नमबर और यह इक्स क्या है यह है यह है कैमिकल केमिकल सिंबॉल ऑफ इलिमेंट का ही कैमिकल सिंबॉल है जहां पर यहां पर जैसे कि हम लोग कहते हैं कारवन का कैमिकल सिंबॉल क्या है कि यह से अक्सिंबॉल क्या है और इस तरह से आपर एक सकते हैं तो अगरे एक्सांपल में देखना है तो आप देख सकते हैं जैसे अगरे लिखा हुआ है इलियम और फौट यह क्या करता है तो यह रिपरजेंट करता है बोटी परसेंट सिंबॉल छियम निकलियस का वेगिन है वेग्ट अटॉमिक नमबर हमी एटामिक नमबर तो औंड मास नंबर 4 यानि कि यह रिपर्जेंट कर रहा है इंडियम इकुलियस को जिसका है टॉपिक नंबर 2 है वार मास नंबर 4 है इसके बाद इसी जरीकर से लिख सकते हैं लुरेणियम 92 238 इस में क्यानिक है इसमें ही हम तो लिख सकते हैं ती पर जैंस युरेणियम युरेणियम निकुलियस है है विक अटोमिक अटोमिक मानिक नंबर 3 है सब्सक्राइब नाइटीटू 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 एंद मास नंबर को जाएदा मास नंबर तू थी 238 जाएदा इस दाइगे से निकोलियस को रिपर्जेट किया चाहता है इसको भी कॉमिन दीजे जल्टी से इसके आगे जैसे कि अगर आपको कहेंगा कोश्या में यह कहता है कि वाइंद दर वाइंद नंबर व नंबर व नंबर व नूट्रों वाइंद नंबर व नूट्रों पर्जेंट इंद यूरेनियम नाइटीटू कि यूरेनियम इकुलियस में परजेंट नंबर व नूट्रों को निकाल ला है तो बहुत असान है हम दो लिखेंगे जिए क्या-क्या दिया हुआ है तो यहां पर जो होता है वो होता है अधर मिनिक नंबर यानि ज्यू इकुल तो डिया हुआ है नैटी तू और यहां पर होता है मास नंबर यानि एकुल तो डिया हो है 238 वी ओम लोग क्या जानते हैं अभी हमदों उने देखा कि कि नंबर ऑफ निक्रों इन से नंबर ऑफ न्यूंबर आना है तो यहां सब इसको सब्सक्राइब करेंगे यह हो जाएगे एक से 2 जाएगा तो 6 और यानि के हमारा हैंसर आगे अनुटॉंस का 146 तो इस तरह से हम लोग किसी भी निकुलियस का निकुलियस का परजें नबर प्रोटॉंस को निखाल सकते हैं इस फॉर्मॉला से अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो अच्छा लगए तो आप लाइक करें और कमिक्स करें और हमारे चैनल पर अगर अपस्ती सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें ओके लाएगे